नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया डिफेंस के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने की कोशिश कर रहा है और इसके अंदर एक बड़े प्रोजेक्ट की बात करें जो कि Tejas फाइटर जेट प्रोग्राम है, ये काफ़ी लंबे समय से चल रहा था और अभी इसके ऊपर हमें काफ़ी ज़्यादा कामयाबी भी मिली है। तो ऐसे में दोस्तों, इंडिया की कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस फाइटर जेट का इंडिजनाइजेशन किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोकली डेवलप्ड चीज़ें इसके अंदर इंस्टॉल की जाएँ। इसी के ऊपर आगे बढ़ते हुए एडीए ने एक कदम और बढ़ाया है और Tejas फाइटर जेट के लिए एक रेडम तैयार की है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी यानी कि एडीए ने अब नई रेडोम जो एलसीए Tejas के लिए तैयार की है उसके ऊपर टेस्ट करना भी शुरू कर दिया है। अगर हम इस रेडोम की बात करें तो ये दोस्तों एक स्ट्रक्चरल असेंबली होती है जो फाइटर जेट के सामने की तरफ जो नोज के जैसा हिस्सा होता है जिसके अंदर रडार कवर रहता है, ये इन्वायरमेंट से उसे बचाता है, इसे ही रेडोम बोलते हैं। इससे पहले दोस्तों हमें ब्रिटेन की कंपनी कोबम ऐसी रेडोम सप्लाई कर रही थी, स्पेशली जो क्वार्ट्ज की बनी हुई थी। लेकिन अब बताया जा रहा है कि जो Tejas एम के वन ए का पहला फाइटर जेट आएगा उसमें हम लोकली बनी रेडोम का इस्तेमाल करेंगे। हालांकि एडीए काफ़ी पहले से ही इसकी रेडोम नोज कोन तैयार कर चुकी थी एलसीए Tejas प्रोग्राम के लिए, लेकिन दोस्तों फिर उसने एक अल्टरनेटिव रेडोम का ऑर्डर दे दिया स्पेशली इसको इम्प्रूव करने के लिए। और साथ ही दोस्तों जो इसके अंदर ऑलरेडी रेडोम इस्तेमाल की जा रही थी, एडीए ने ये बताया था कि इसके साथ में काफ़ी इशू हैं, ये लाइटनिंग से यानी बिजली से पूरी तरह से प्रोटेक्शन नहीं देती सिस्टम को, और रेन वाटर भी कुछ एक जगहों पर जहां पर इसका जॉइंट होता है बॉडी के साथ में वहां से अंदर जा रहा था। बाद में टेंडर जारी किया गया था तो ब्रिटिश कंपनी कोबम ने इसे जीता और उसने रेडोम नोज सप्लाई की है। स्पेशली दोस्तों जो एल एस पी थ्री जो वेरिएंट था Tejas का उसके अंदर भी इसका इस्तेमाल किया गया और आई ओ सी और एफ ओ सी स्टैंडर्ड के Tejas एम के वन है उनमें भी इसका इस्तेमाल किया गया। लेकिन अभी एडीए ने इसके लिए नई रेडोम तैयार कर ली है जो पूरी तरह से इफेक्टिव होगी। अगर हम बात करें, इसका कंपैरिजन करें कोबम की रेडोम के साथ में, तो दोस्तों इसकी लेंथ लगभग सेम ही है जो 1970 मिलीमीटर है, लेकिन इसके डायामीटर के अंदर फ़र्क है और ये कम से कम 10 मिलीमीटर डायामीटर ज़्यादा है अगर इसका कंपैरिजन कोबम की रेडोम के साथ में किया जाए। और दोस्तों ये भी बताया जाता है कि जो AMCA फाइटर जेट के लिए ऐसी रेडोम तैयार की गई थी, जो टेक्नोलॉजी वैलिडेट की गई थी, उसी के हिसाब से ही Tejas एम के टू और Tejas एम के वन ए के लिए इसे तैयार किया गया है। तो दोस्तों ओवरऑल कहने का मतलब है कि हम जिन अलग-अलग फाइटर जेट प्रोग्राम के ऊपर काम कर रहे हैं लेकिन एक समन्वय के साथ में काम कर रहे हैं और इसके लिए जो भी चीज़ डेवलप होती है उसे हर एक फाइटर जेट को ध्यान में रखते हुए तैयार किया जाता है या उसके ऑप्शन रखे जाते हैं, और ऐसा ही रेडोम के साथ में हो रहा है और इससे हमारे Tejas फाइटर जेट के अंदर इंडिजिनस कंटेंट और बढ़ेगा। धन्यवाद, जय हिंद।